How you friends, कैसे हैं आप? I hope you good and fine. आज की वीडियो में बात करेंगे unmarried couple की, गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड की, कि अगर गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड Hotel में रूम बुक करवाना चाहते हैं तो क्या हमारा कानून उनको रूम बुक करवाने से रोक सकता है, या फिर कोई भी Hotel इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ कोई भी Hotel unmarried couple को रूम देने से मना कर सकता है, या unmarried couple जो हैं वो रूम में हैं और वहाँ पे पुलिस जो है आ धमकती है और उनको जो है परेशान करती है, तो क्या पुलिस वाले के या पास ये अधिकार है कि वो आपको तंग करे? क्या कहता है हमारा कानून? अपने अधिकारों को जाने ज़रूर। ये वीडियो को देखिएगा ज़रूर पूरा लास्ट तक। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि जब भी मैं कोई Video लेकर आऊँ आपके पास उसकी नोटिफिकेशन आए, उसको देख सको। ऐसी ही नॉलेजेबल और इंफॉर्मेशनल Video जो है मैं इसी चैनल पर लेकर आता रहता हूँ। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की Video बिना किसी देरी से। सबसे पहले दोस्तों, मैं आपको सिंपल शब्दों में आंसर बता देता हूँ। कोई भी unmarried couple, गर्लफ्रेंड या बॉयफ्रेंड, किसी भी Hotel में रूम बुक कर सकते हैं और जो Hotel वाला है, जो भी Hotel इंडस्ट्री से जुड़े हुए Hotel होंगे, वो unmarried couple को रूम देने से मना नहीं कर सकते। लेकिन कई बार क्या होता है, कई बार कोई होटल्स होते हैं, उनकी अपनी पॉलिसीज़ होती हैं, उनके अपने रूल्स होते हैं। वो क्या कहते हैं, वो ये देखते हैं कि जो लड़की है वो 18 साल से ऊपर होनी चाहिए, लड़का जो है 21 साल से ऊपर होना चाहिए, ताकि बाद में अगर लड़की जो है 17 साल की, 16 साल की निकले तो लड़की ने अगर लड़के के ऊपर इल्ज़ाम लगाए कुछ, या लड़की के घर वाले लड़के के ऊपर इल्ज़ाम लाए तो उनका Hotel बीच में ना आए। इसीलिए वो जो है कुछ रूल्स एंड रेगुलेशन बनाए होते हैं, वो रूल्स एंड रेगुलेशन बना सकते हैं, सो वो अपने अकॉर्डिंग चल सकते हैं, लेकिन वो मना नहीं कर सकते unmarried couple को रूम देने से। 18 साल से ऊपर लड़की हो और 21 साल से ऊपर लड़का हो, अगर वो अनमैरिड भी हैं तभी भी जो है वो Hotel में जा सकते हैं। कोई भी Hotel, कोई भी Hotel इंडस्ट्री से जुड़ा हुआ Hotel उनको मना नहीं कर सकता। अब दूसरी बात करते हैं unmarried couple, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के रूम बुक करने के अधिकार के बारे में। वो कहीं पे भी जौन सा मर्जी रूम, जिस मर्जी Hotel में रूम बुक कर सकते हैं, चाहे वो अनमैरिड है। ओके, ये अधिकार कौन देता है? ये अधिकार देता है हमारा भारत का संविधान। जितने भी हमारे कानून हैं वो भारत के संविधान के ऊपर ही बेस हैं, आप सभी को पता होना चाहिए। कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में हमारे फंडामेंटल राइट्स, मूल्य अधिकार जो हैं हमारे पास हैं, जैसे कि फ्रीडम, राइट टू फ्रीडम है हमारे पास। हम कहीं पर भी पूरे इंडिया के अंदर जहां पर भी मर्जी घूम सकते हैं। राइट टू लिव है हमारे पास। ओके, और हमारे पास क्या है, हमारे पास राइट टू प्राइवेसी भी है।
ये सबसे बड़ा अधिकार है, ये भी हमारा फंडामेंटल राइट है, राइट टू प्राइवेसी। जब आप होटल रूम में जाते हो तब वो एक पब्लिक प्लेस नहीं रहता, वो आपका जो होता है एक प्राइवेट प्लेस बन जाता है, आपका वो प्राइवेसी राइट बन जाता है। और किसी भी व्यक्ति के पास ये अधिकार नहीं है कि वो आपके फंडामेंटल राइट को कॉन्फ्लिक्ट करे। ओके, कोई भी व्यक्ति आपके फंडामेंटल राइट को वायलेट नहीं कर सकता। अगर वो करेगा तो आपके पास जो है रेमेडीज अवेलेबल हैं कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया के अंदर ही। लाइक like आप आर्टिकल 32 में सुप्रीम कोर्ट जा सकते हो, रिट पिटीशन डाल सकते हो। अगर कोई भी व्यक्ति जो है आपका फंडामेंटल राइट वायलेट करता है, आप इस कंडीशन में भी कर सकते हो अगर कोई पुलिस वाला जो है किसी भी होटल रूम में आ जाता है और आप अपनी गर्लफ्रेंड के साथ या unmarried couple एक रूम में है, उनको डराता है, धमकाता है, उनको अरेस्ट कर लेता है, तब भी आप जो है आर्टिकल 32 और 226 जो कि हाई कोर्ट में बताता है, हाई कोर्ट में रिट डालने की बात करता है, आप हाई कोर्ट में भी जो है रिट पिटीशन डाल सकते हो। और मैं आपको और बात बता दूं, जो पुलिस वाला है वो आपको अरेस्ट नहीं कर सकता, क्योंकि अरेस्ट जो है हमेशा कोग्निजेबल ऑफेंसेस में होती है बिना मैजिस्ट्रेट के वारंट के। और आप तो अपना जो है फंडामेंटल राइट यानी कि राइट टू प्राइवेसी इंजॉय कर रहे हो, तो आपने कोई भी सीरियस ऑफेंस नहीं करा, तो आप निश्चित रहिए कोई भी पुलिस वाला आपको अरेस्ट नहीं कर सकता। बस आपको क्या करना है, आपको बोलना आना चाहिए कि ये हमारा मूल्य अधिकार है। ओके, हमें आर्टिकल 21, आर्टिकल 20, आर्टिकल 19 हमें ये प्रोवाइड करता है कि राइट टू प्राइवेसी प्रोवाइड करता है, फ्रीडम प्रोवाइड करता है कि हम जहाँ पर मर्जी घूम सकते हैं। कई बार क्या होता है, कई बार जो unmarried couple होते हैं वो पार्क में जाते हैं और वहाँ पर पुलिस आकर उनको तंग करती है कि आप पार्क में नहीं घूम सकते। ये भी कहीं पर नहीं लिखा हुआ हमारे कानून में, कहीं पर भी ऐसा नहीं लिखा हुआ कोई भी unmarried couple पार्क में इकट्ठे नहीं घूम सकता, होटल में इकट्ठे नहीं जा सकता, ये कहीं पर भी नहीं लिखा हुआ। हमारी सोसाइटी है, सोसाइटी का नज़रिया हो सकता है कि unmarried couple को जो है इकट्ठे रूम में नहीं जाना चाहिए, लेकिन हमारे कानून में कहीं पर भी ये नहीं लिखा हुआ कि जो unmarried couple हैं वो एक साथ रूम में नहीं जा सकते। वो उनकी अपनी प्राइवेसी है, वो उनकी अपनी मर्जी है, वो उनका अपना राइट है। तो किसी भी पुलिस वाले के पास ये अधिकार नहीं है कि वो जो है उनको तंग करे जाकर। अगर वो पुलिस वाला तंग करता है आपको, आपके रूम में आकर आपको ज़बरदस्ती करता है, आपको अरेस्ट करने की कोशिश करता है, आप करना क्या होगा आपको, आपने जस्ट उसकी वीडियो बनानी है, थोड़ी सी क्लिप क्लिप बना दें उस पुलिस ऑफिसर की, और उस क्लिप को आप जो है उनके सीनियर रैंक के ऑफिसर को कंप्लेंट ज़रूर करें। लाइक एएसआई है, सब इंस्पेक्टर है, वो आते हैं आपको तंग करते हैं, आपने उनकी वीडियो बनानी है या फिर पिक्चर ले लेनी है। कोई भी फ़ोन आप सभी के पास होता है, फ़ोन एक कॉमन चीज़ है, आप पिक्चर ले सकते हो, वीडियो बना सकते हो।
आपने करना क्या है, आपको कहीं पर जाने की भी ज़रूरत नहीं है। आपको जो है अपने ज़िले के कमिश्नर ऑफ पुलिस, आपको ईमेल आईडी मिल जाएगी गूगल पे, हर एक हर एक राज्य के जो कमिश्नर ऑफ पुलिस हैं उन सभी की ईमेल आईडीज़ अवेलेबल होती हैं। आपको उस मेल पे जो है आपने कंप्लेंट लिखनी है, आपके साथ हुआ क्या है, आपको उस पुलिस ऑफिसर की वीडियो भेज देनी है और आपकी कंप्लेंट जो है रजिस्टर ज़रूर हो जाएगी। अगर जो कमिश्नर ऑफ पुलिस हैं वो फिर भी कोई एक्शन ना लें तो आप अपने डीजीपी को, okay, director general of director general of police को जो है आप जो है मेल कर सकते हो। उनकी भी ईमेल आईडीज़ जो है आपको इंटरनेट पे, गूगल पे मिल जाएंगी, उनको भी आप मेल कर सकते हो। सो ये कुछ तरीके हैं कि आप उस पुलिस ऑफिसर के पुलिस ऑफिसर से जो है पुलिस ऑफिसर को सस्पेंड भी करवा सकते हो, उसकी नौकरी भी छीन सकते हो, उसको जो है टेम्परेरी सस्पेंड करवा सकते हो, उसके ऊपर डिपार्टमेंटल इंक्वायरी भी बैठ सकती है। अगर आपका कोई पुलिस ऑफिसर जो है आपको तंग करता है रूम में आकर, ओके, तो आप उसकी शिकायत ज़रूर करिएगा ताकि इन ये तंग ना करें। अगर पार्क में भी कोई आपको तंग करता है तो आप बस उनसे ये पूछिएगा कहाँ पर लिखा है कि हम पार्क में नहीं घूम सकते। अगर फिर भी आपको तंग करते हैं, आपने वीडियो बनानी है, आपने उस वीडियो को मेल कर देनी है कमिश्नर ऑफ पुलिस को, या फिर आप जो है एक लॉयर की हेल्प ले सकते हो, एडवोकेट की हेल्प ले सकते हो, वो आपके बिहाफ पे रिट पिटीशन डाल सकता है हाई कोर्ट में या फिर सुप्रीम कोर्ट में। कैसी लगी आज की वीडियो? आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी कि आप जो है निश्चित रूप से होटल में रूम बुक करिए। अगर आप गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है, अठारह साल से ऊपर है, इक्कीस साल से ऊपर है, तो आप निश्चित रूम से अपना प्राइवेसी टाइम जो है स्पेंड कर सकते हो। आप रूम बुक कर सकते हो, आप अपना प्राइवेसी टाइम जो है स्पेंड करिए रूम में जाकर। सो, अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो, इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करिएगा, क्योंकि काफ़ी सारे जो कपल्स होते हैं उनके मन में ये ख्याल होता है कि पुलिस की रेड पड़ जाएगी एटसेट्रा एटसेट्रा। सो ये शेयर ज़रूर करिएगा उनके साथ और इस वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा आपके अपने चैनल को।
लीगल एजुकेशन और नॉलेज लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि जब भी मैं कोई वीडियो लेकर आऊँ आपके पास उसकी नोटिफिकेशन आ जाए और आप उस वीडियो को देख सकें।